सो हाँ जी गाइस, क्या हाल चाल आप सभी का? उम्मीद करूँगा आप सभी ठीक होंगे। सो आपका फिर से स्वागत है मेरी न्यू वीडियो में। सो आज भी थोड़ा सा मैं लेट हो गया वीडियो डालने में। एक्चुअली कल मेरी कोई वीडियो नहीं आई क्योंकि कल मैं एक्चुअली इधर था नहीं, मैं थोड़ा सा बिजी था, तब करके कल मेरी कोई वीडियो नहीं आ पाई। उम्मीद था कल डाल देता पर टाइम नहीं लगा, चलो छोड़ो उस बात को। सो, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अभी तक हमने बात करी है अपनी म्यूज़िक थ्योरी की बात करी है और हमने अपनी बात करी प्लगइन्स की, कॉर्ड्स की, मेलोडीज़ की, बीट की, सारी बात तकरीबन हो चुकी है जो मोटा मोटा एक म्यूज़िक प्रोड्यूसर को पता होना चाहिए। अब आज जिस टॉपिक पर मैं बात करने वाला हूँ वो है बेसिकली हमारी रिकॉर्डिंग। हमारी रिकॉर्डिंग कैसे करते करी जाती है। एक मिनट, हाँ, रिकॉर्डिंग हमारी कैसे करी जाती है। FL studio के बीच में हम अपनी वोकल रिकॉर्ड कर रहे हैं या फिर हमने अपना एक्सटर्नल पियानो या गिटार रिकॉर्ड करना तो कैसे रिकॉर्ड होता है, ठीक है। सो रिकॉर्डिंग के लिए सबसे पहले आपने क्या करना है, एक चीज़ का ध्यान रख-, रखना है। अगर आप अपना कुछ भी रिकॉर्ड कर रहे हो, ये आपका जो FL studio का ASIO है, आपका ASIO devices आपको यहाँ दिख जाएंगे, आपके जो भी आपके पास होंगे। मेरा ASIO for all है, वो मेरा ऑडियो इंटरफेस है, ऑडियो एरे का, एक ये FL studio का ASIO है, ठीक है। सो ये मर्ज़ी आपकी है कि आप इनमें से कौन सा यूज़ करना चाहते हैं। FL studio का डिफ़ॉल्ट पे तो आप कर नहीं पाओगे, ठीक है, क्योंकि नॉइज़ बहुत ज़्यादा आएगी। सो जब भी आपने रिकॉर्डिंग करनी है, मेक श्योर वोकल रिकॉर्ड करनी है, मेक श्योर कि आप मास्टर पे रिकॉर्ड ना करें। आप वन से लेके जितना भी जिस नंबर पे भी आप रिकॉर्ड करना चाहते हो आप उस पे जाके रिकॉर्ड करें। यहाँ से जाके आप अपना इनपुट लें मोनो का। अगर आपने दो माइक हैं तो मोनो स्टीरियो में जा सकते हो, अगर मोनो है एक माइक है तो आप स्टीरियो में जा, सकते हो।
जा सकते हो। अभी देख रहा हो जो मैं बोल रहा हूँ वो मेरे को सुनाई दे रहा है।
अभी देख सुनाई एक हाँ,
एक मिनट पहले इसमें देख लें, हाँ, आवाज़ इसमें भी आ रही है।
यहाँ से मैं इसको ऑफ करूँगा तो जो मैं बोलूँगा वो मेरे को नहीं सुनाई देगा, बट रिकॉर्ड हो रहा होगा, ठीक है। यहाँ से जाके आप इसको फिर मुड़ के ऑफ करके यहाँ से जब आप इस पर क्लिक करोगे जो आपने रिकॉर्ड कराएगा तभी आपको सुनाई देगा, ठीक है। इतनी बात होगी हमारी यहाँ तक की। अब इसके बाद अगर मैं आगे बात करता हूँ, वो हम करते हैं आगे इसमें रिकॉर्डिंग की। रिकॉर्डिंग के बाद आप देख सकते हो रिकॉर्डिंग में आप ऑटोमेशन कर सकते हो, नोट्स कर सकते हो, ऑडियो कर सकते हो, क्लिप कर सकते हो, बाकी आप यहाँ पे पढ़ सकते हो जो जो आप यहाँ से रिकॉर्ड कर सकते हो। सो जैसे ही मैं रिकॉर्डिंग पर करता हूँ क्लिक, यहाँ पे लिखा आता है what would you like to record, ठीक है। Note see the help file for more information on recording, right click the record button on the display to display the recording filter, ठीक है। यहाँ अगर आप इस पर टिक करते हो वो मुड़ के आपको ये ऑप्शन नहीं दिखाएगा बार बार, मतलब ये जितने भी ऑप्शंस हैं, ठीक है। सो इसको ऑफ ऑन मत करना, ठीक है। सो फर्स्ट में है audio into the edition, audio editor और रिकॉर्डर।
सो वो बता रहा है अगर आपने सीधा एडिशन में रिकॉर्ड करना है तो आप इस पर क्लिक कर सकते हो। No audio into the playlist as an audio clip, अगर आपने प्लेलिस्ट में रिकॉर्ड करना है तो आप इसमें कर सकते हो। नोट्स एंड ऑटोमेशन, अगर आप अपना पियानो नो पियानो बजाना चाहते हो और गिटार बजाना चाहते हो, उसको रिकॉर्ड करना चाहते हो, आप इस पर कर सकते हो। एवरीथिंग में करोगे वो आप ये है लाइव, अगर आप गा भी रहे हो साथ में आप रिकॉर्ड भी कर रहे हो पियानो अपना, तो आप इसमें जाकर उसको रिकॉर्ड कर सकते हो। अगर मान लो मैं for example notes and automation में लेता हूँ, ठीक है, अब देखना जो मैं बजाऊँगा, ठीक है, ये अभी एक मिनट इसमें हम ले लेते हैं एफ एल कीज़, ठीक है। सो मैं यहाँ से करूँगा इसको रिकॉर्ड, आप देखना रिकॉर्ड के टाइम पे ही ये साथ साथ में मेरे रिकॉर्ड भी होगा। सो आप देख सकते हो जो मैंने अपने मिडी पे बजाया है वो सेम यहाँ पे रिकॉर्ड हो चुका है, ठीक है। यहाँ से इसको मैं बड़ा भी करके दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हो जो मैंने अपनी मिडी में बजाया है वो सेम यहाँ पे रिकॉर्ड हो चुका है। इसके बाद मैं यहाँ से जाके इसकी सेटिंग्स के साथ इसको सेट कर सकता हूँ। कंट्रोल क्यों करूँगा, क्वांटाइज हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से जाके मैं कर सकता हूँ। यहाँ से इसकी मैं वेलोसिटी वगैरह सब कुछ यहाँ से ही इसका मैं सेट कर सकता हूँ अगर मैंने इसका कुछ सेट करना हो, ठीक है। यहाँ से हमारा ये रिकॉर्ड होता है। अगर मैं इसी बटन को दोबारा दबाऊंगा यहाँ पे सारी ऑप्शंस आ जाएंगी। ऑडियो एडिशन में अगर मैं करता हूँ वो कह रहा है पहले इनपुट को सिलेक्ट करो। अगर मान लो मैं यही इनपुट सेट कर रहा हूँ, ठीक है। सो इसको हम अभी मेरे ख्याल मास्टर पे ऑन हो गया होगा, हम एक बार चेक कर लेते हैं। ये फर्स्ट नंबर पे ही एडिशन लगा है, ठीक है। सो अभी मेरा रिकॉर्ड इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि मेरा जो इंटरफेस है अभी वो बंद है, ठीक है। अगर मैं कुछ भी करूँगा तो यहाँ पे अभी आप देखोगे रिकॉर्ड नहीं होगा। सॉन्ग जंप है, ठीक है, रिकॉर्डिंग लिखा है पर रिकॉर्ड नहीं हो रहा। सो, मतलब आप अपना ऑडियो इंटरफेस कनेक्ट करके आप वहाँ से जाके इसके रिकॉर्डिंग कर सकते हो स्टार्ट, और आप अपना रिकॉर्ड कर सकते हो कोई भी गाना, कोई भी आप अपना पियानो वगैरह। अगर मैं यहाँ पे दोबारा ऑप्शन पे क्लिक करके एवरीथिंग पे करता हूँ, ठीक है, साथ में जो जो मैं बजाऊँगा, ये तो मैं वैसे बजा रहा हूँ अपने पियानो के साथ, ठीक है। सो आपकी वोकल भी साथ में रिकॉर्ड होगी। पहली बात याद रखना, अगर आप पैटर्न नहीं चेंज करोगे जो आपने पहले बनाया होगा वो आपका ख़राब हो जाएगा। सो आप कंट्रोल जेड करोगे तो आपका वापसी आ जाएगा, ठीक है। अगर आप इसको आगे करने के बाद उसको सेव कर लोगे तो आप कंट्रोल जेड करने पे भी आपका वो वापसी नहीं आएगा। सो उम्मीद करूंगा आपको आज की वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी है लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना, मेरे चैनल को कर देना सब्सक्राइब। बाकी नए गानों के लिए रहना ready. Thank you so much guys, stay tuned.